भारत के राश्ट्रिय राजधानी क्षेत्र में सार्वजनिक यात्री परिवहन को रफ्तार देने यात्रा को सुगम वा सुखद बनाने का एक महत्व कांग्शी प्रियास है Regional Rapid Transit System यातायात का ये रेल आधारित आधनिक साधन पारमपरिक शेत्रीय यातायात साधनों से बिल्कुल अलग होगा इसकी maximum speed 160 km और आसध speed 100 km प्रदि घंटा के होगी जो की metro से 3 गुना तेज होगी 2-3 घंटे लग जाते हैं मेरत से दिल्ली आने मैं इस रीजिनल रेल के निर्माण से राष्ट्रिय राजधानिक शेत्र के 5 करोड से भी अधिक लोगों को अब अपनी यात्रा के लिए जद्दो जहत नहीं करनी पड़ेगी साथ ही ये यात्रा का तेज, विश्वसनिये तथा आराम दायक आधार भूद साधन बनकर सतत पस्थाई आर्थिक विकास को गती प्रदान करेगा आराटीयस के प्राजेक्ट के पहले चरण में तीन कॉरिडोस बनने हैं जिसमें दिल्ली, घाजियाबाद, मेरट कॉरिडोर सबसे पहला है और उन पर निर्मान पूर्विकारे आरंब हो चुका है इस कॉरिडोर की कुल लंबाई 82 किलोमीटर के करीब होगी जिसमें लगभग 67 किलोमीटर एलिवेटेड और 15 किलोमीटर के करीब अंडर ग्राउंड होगा आरा टियेस का दिल्ली मेरट कॉरिडोर यात्रियों को नगरों के बाहर नहीं छोड़ेगा बलकि दिल्ली, घाजियाबाद, मुराद नगर, मोदी नगर वा मेरट के बीचों बीच से होता हुआ नगरों के केंदरों को जोड़ कर यात्रा को सुगम बनाएगा इस डेडिकेटिड रेल आधारित फास्ट्रैक कॉरिडोर पर स्टेशनों की आउसतन दूरी पाँच से दस किलोमीटर की होगी तथा ट्रेन पाँच से दस मिनिट के अंतराल पर उपलब्ध होगी इस स्माट रेल दिल्ली में सराय काले खां से शुरू होकर न्यू अशोक नगर, आनंद विहार, साहिब अबाद, घाजियाबाद, गुलधर, दुहाई, मुराद नगर, मोदी नगर साउथ और मोदी नगर नौट्स से होते हुए मेरट में मेरट साउथ, शताब्दी नगर बेगम पुल से घुजर कर मोदी पुरम स्टेशन तक जाएगी, इस रैपिड रेल के रख रखाव के लिए दो डीपो भी बनाए जाएंगे, इनका संचालन सेंट्रिलाइजड अपरेशन कंट्रोल से होने के कारण, घने कोहरे एवं आसामाने मौसम में भी इन ट्रेनों के परिचालन में कोई बदलाव नहीं आएगा, जहां आम तोर पर एक चार लेन के राजमार्क के निर्मान के लिए करीड 40 मीटर चोड़ी भूमी पट्टी के आवशकता होती है, वहीं रीजिनल रैपिड रेल दिल्ली मेरट हाईवे के बीचों बीच दोड़ेगी, जिसके ल परेंजमंट एरप्लेन के अनुसार किया जाएगा, सोलर उर्जया का अधिक्तम उपयोग होगा, वहीं साथ ही सारबजनिक यातायात के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए एक एक एक्जिक्यूटिव कोज की व्यवस्था भी होगी, महिला यात्रियों के लिए भी स्प परिवहन का उपयोग बढ़ेगा, ये अनुमान लगाया गया है कि रोजाना ओसतन आठ लाक यात्री रैपिड रेल के दिल्ली मेरट कोरिडोर पर यात्रा करेंगे, यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए स्टेशन पर CCTV कैमरे, नियंतरन कक्ष और प्लाटफ खुलेंगे, सुविधा और सुरक्षा की सम्याक व्यवस्था, यात्रियों को विश्व स्तरिय सारवजनिक परिवहन व्यवस्था उपलब्द कराएगी, सरकार द्वारा मेरट वासियों की स्थानिय आवा गमन की आवशक्ताओं को समझते हुए एक अनूठी योजना का का परियान वयन किया जा रहा है, NCRTC, RTS के ट्रैक पर ही मेरट में मेट्रो सुविधा भी देगी, इसको करने से नकिवल नियमित आने जाने वालों को सुविधा होगी, बलकि मेट्रो को रैपिड रेल के ट्रैक पर ही चलाने से सरकारी खाजाने के भी लगभग 6300 करोड कोरिडोर का निर्मान भी होगा, जिससे भविश्य में दिल्ली मेरट, पानीपत वा अलवर के इन कोरिडोरों के नस्दीक रहने वाले लोग, रीजिनल रेल के माध्यम से किसी भी स्टेशन से किसी भी स्टेशन तक बिना ट्रेन बदले, सफर रफ्तार के साथ कर पाएंगे रीजिनल रैपिड रेल कोरिडोर की एक और खास बात ये होगी, कि इसे यातायात के दूसरे साधनों के साथ भी निर्बाद रूप से जोड़ा जाएगा, जिनमें ISBT, रेलवे जंक्षन, एरपोर्ट और मेट्रो के स्टेशन भी शामिल है जैसे सराय कालेखा स्टेशन को हजरत निजामोदीन रेलवे स्टेशन, निजामोदीन मेट्रो स्टेशन, रिंग रोड तथा बसड़े के साथ इस तरहें जोड़ा जाएगा, कि यातरी एक साधन से दूसरे साधन तक आराम से बिना किसी अस्विधा के जा सके इसके लिए लिफ्ट्स, ट्रैबलेटर्स, वॉक्वेज जैसी सभी सुविधाओं का उपयोग किया जाएगा, दिल्ली मेरट कॉरिडोर की निर्मान से अनेक छोटे बड़े क्षेत्रिय केंदर आपस में जुडेंगे, जिससे आर्थिक गतिविधियों को बढ़ावा मिले जिसके फल स्वरूप जॉब्स में बढ़ोतरी होगी, तथा स्वास्थियर, शिक्षा और व्यवसाय के क्षेत्र में भी नए अवसर देखने को मिलेंगे, साथ ही फ्यूल में बचत, सडकों पर ट्राफिक का कम होना, कार्बन उत्सरजन में कमी, और सबसे एहम अपने परि झाल